आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे ब्रेड पकौड़े कैसे बना सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा इजी और टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही अच्छा स्नैक है इवनिंग के लिए। तो चलिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हमने यहाँ पे लिए हैं बेसन, paneer और बाकी इंग्रेडिएंट्स जो मैं आपको डालने के टाइम दिखा दूंगी कैसे कितना यूज़ किया है। मस्टर्ड ऑयल या कशुर तिल यूज़ किया है फ्राइंग के लिए, और cottage cheese या चामन paneer एक के जी ली है। इसके छोटे क्यूब्स काटने होते हैं, लेकिन आप पतले क्यूब्स काटिएगा तब जाके पकौड़े जो है वो अच्छे बनेंगे। अब हमने लिया है बेसन दो कप और उसमें हम डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच क्यूमिन सीड्स या ज़्यूर। फिर डाल देंगे आप नमक या नून अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में हम डाल रहे हैं आमचूर का पाउडर या मैंगो पाउडर, आपको बाज़ार से मिल जाएगा आसान से। आधी छोटी चम्मच नहीं आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन बहुत अच्छा फ्लेवर देगा ये। फिर डाल देंगे हम इसमें गरम मसाला का पाउडर एक छोटी चम्मच तक। फिर साथ में हम ऐड कर देंगे इसमें हल्दी या लेदर एक छोटी चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर या वज़ल मरचवांगन एक छोटी चम्मच। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मिंट और कोरिएंडर लीव्स जो फ्रेशली चॉप किए हैं दो बड़ी चम्मच, ज़ चमचे दानवल तो पुदीना, ये फ्रेश लीव्स थे उनके चॉप किए थे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से आप मिक्स करेंगे सारे पहले और फिर हम इसमें पानी ऐड करते जाएंगे। दो कप बेसन के लिए मैं ऐड कर रही हूँ तकरीबन एक कप पानी, सेम मेजरिंग कप से। आपको बैटर जो है उसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक रखनी है, ज़्यादा वाटरी नहीं रखना है, क्योंकि अगर वो बहुत ज़्यादा वाटरी होगा तो फिर वो paneer पे स्टिक नहीं करेगा बैटर। इसलिए आप पानी हल्का हल्का करके ऐड कर दीजिएगा ताकि आपको समझ में आए कि बैटर कितना थिक आपका रहेगा। यहाँ पे बेकिंग पाउडर है वो मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच। ये ऐड करने से जो paneer के पकोड़े हैं वो काफ़ी ज़्यादा फ्लफ़ी रह जाएंगे। तो अच्छे से मिक्स करेंगे आप, लम्प्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए। ये देखिए इस तरीके से सर्कुलर मोशन में आप बैटर को मिक्स करेंगे और जब बैटर रेडी हो जाएगा तो फिर हम ऐड कर देंगे इसमें paneer फ्राई होने के लिए। यहाँ पे मैं ले रही हूँ मस्टर्ड ऑयल या कश्मीर तिल एक पैन में, और जब वो गर्म हो जाएगा स्मोक निकल जाएगी, फिर हम paneer को डाल देंगे बैटर में। फिर इसको उठा के डाल देना है तेल में। पहले जब आप सारे paneer के पीसेस में ऐड कर देंगे तब बर्नर की फ्लेम जो है हाई होनी चाहिए, लेकिन फिर जब सारे paneer के पीसेस आप ऐड कर देंगे फिर बर्नर की फ्लेम आप सिम कर दीजिएगा और सिम पर ही सारे पकौड़े आपको फ्राई करने हैं ताकि ये कच्चे न रह जाएं, अच्छे से प्रॉपरली फ्राई हो जाए। तो ये सेम प्रोसीजर है, पहले बर्नर हाई फ्लेम पे और फिर सिम पे रह के अच्छे से फ्राई करने हैं। और paneer के पकोड़े आपको इस तरीके से बनाने हैं, paneer ऐड कर देनी है बैटर में और फिर तेल में ऐड कर देनी है। तो आप इसको अच्छे से फ्राई देखिए, देख सकते हैं आप कितने फ्लफ़ी लग रहे हैं, you can see it, क्योंकि ये बेकिंग पाउडर ऐड किया है इसीलिए।
जब आप निकाल के रख देंगे इनको paneer के पकौड़ों को तो फिर आप इसको फ्लेम बर्नर की हाई कर दीजिएगा वापस और हाई फ्लेम पे फिर आपको एक सेकंड के लिए इसको फिर से फ्राई कर देना है इस तरीके से। अब निकाल के हमने रख दिया है ये प्लेट पे और सारे पकौड़े आप सेम वे में फ्राई करेंगे। उसके बाद आप फिर से बर्नर को हाई रखेंगे ताकि तेल गर्म हो और फिर गर्म तेल में आप सेकंड फ्राई करेंगे सारे पकौड़ों को। ये नॉर्मल प्रोसीजर है फॉर ईच पकौड़ा की रेसिपी जब भी आप बनाएंगे इनको सेकंड टाइम फिर से डाल देते हैं हम तेल में फ्राई होने के लिए ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी बन जाए सेकंड टाइम फ्राई करने से। तो ये देखिए ये ऐड कर दिए हमने पकोड़े और अब निकाल के इसको रख देंगे प्लेट पे। और आप बनाइएगा ये रेसिपी ज़रूर, ये बहुत ही अच्छा इवनिंग स्नैक है। आप बनाकर हमें फीडबैक सेंड कीजिएगा हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पे। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं टमाटो केचप के साथ, चाट मसाला स्प्रिंकल करके बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा चाट मसाला स्प्रिंकल करके।